IRB infra का शेयर पिछले छः महीने के अंदर 80 परसेंट का रिटर्न बनाकर दे चुका है। ट्वेंटी सेवन रुपीज़ वाला शेयर आज फोर्टी सेवन रुपीज़ का हाई बना देता है। और हमने इस कंपनी को लगभग आज से छः महीने पहले फोर्थ ऑफ जुलाई को कवर किया था। उस समय ये शेयर ट्वेंटी सेवन रुपीज़ के पास काम करता था और इस कंपनी को कोई लेने को तैयार नहीं था। मैंने अपनी वीडियो में लगातार उस समय एक ही बात कही थी इस कंपनी को लेकर, इस कंपनी के फिनेंशियल्स में बड़ा तगड़ा सुधार आने वाला है। हम इस कंपनी के फिनेंशियल्स को लेकर काफ़ी पॉजिटिव थे और आज भी हैं। और जो लोग बाग फोर्टी सेवन रुपीज़ के प्राइस पर इस कंपनी के शेयर प्राइस को लेकर घबरा रहे हो ना, आज का वीडियो आप देख लेना, आपका सारा डर दूर हो जाएगा। क्योंकि कंपनी के जो टोल रेवेन्यू के आंकड़े हैं वो ये बता रहे हैं कि ये कंपनी आने वाले समय में एक Multibagger कंपनी बनने वाली है। और जिन लोगों का ये अस्सी परसेंट रिटर्न जो बना है छः महीने के अंदर, उनका रिटर्न सिर्फ शेयर खरीदने से नहीं बना है, उनका कंपनी को समझने से भी बना है। तो आप भी ज़रा इस कंपनी को समझ लीजिए, इसके फाइनेंशियल्स फंडामेंटल्स को समझ लीजिए, जब ही आप यहाँ से फिर पैसा बना पाएंगे। कोई बड़ी बात नहीं है ये कंपनी आपको ट्रिपल डिजिट में भी दिखाई दे, पर आपको कंपनी को समझना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप शेयर मार्केट में डीमैट अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पर दिए गए लिंक के माध्यम से आप स्टॉक्स में डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं। हमारे चैनल के लिंक के माध्यम से खुलवाए गए अकाउंट मेंबर को हम प्रीमियम मेंबरशिप प्रोवाइड कराते हैं, जिसके तहत हम आपको टेलीग्राम चैनल पर डेली मार्केट अपडेट्स प्रोवाइड कराते हैं free of cost. IRB infra share price at present भी देखा जाए अंडर फिफ्टी रुपीज़ और देखा जाए सेक्टर लीडर। जी हाँ, एक फिफ्टी रुपीज़ से कम प्राइस की कंपनी अपने सेक्टर की लीडर कंपनी। ये कंपनी अगर देखा जाए तो टीओटी स्पेस में लगभग थर्टी एट परसेंट का मार्केट शेयर रखती है। अकेली कंपनी के पास या आईआरबी ग्रुप के पास लगभग थर्टी एट परसेंट का मार्केट शेयर है। और ये टीओटी स्पेस का मतलब जानते हैं आप, टोल ऑपरेशन ट्रांसफ़र। ये देखा जाए इस समय जो करंट गवर्नमेंट है उनके द्वारा ही ये स्कीम चलाई गई थी, जिसमें एक कंपनी को टोल ऑपरेशंस के राइट दे दिए जाते हैं तीस साल के लिए। ये इस तरीके का बिजनेस मॉडल है, जिस भी कंपनी को टीओटी प्रोजेक्ट्स मिलते हैं आप सोच लीजिए उसके लिए अगले तीस साल की कमाई की गारंटी हो जाती है उस प्रोजेक्ट से। और इस कंपनी का थर्टी एट परसेंट का मार्केट शेयर है भारत के अंदर टीओटी प्रोजेक्ट्स में। और ऐसा नहीं है कि कंपनी का जो मार्केट शेयर है वो स्टेबल है, वो लगातार बढ़ता जा रहा है, लगातार इस कंपनी को नए नए प्रोजेक्ट्स मिलते जा रहे हैं, लगातार ये कंपनी नए नए प्रोजेक्ट्स बिड के माध्यम से जीत रही है। ये कंपनी गोल्डन क्वाड्रिलेटरल जैसे जो प्रोजेक्ट हैं उनमें भी लगभग ट्वेंटी परसेंट का मार्केट शेयर रखती है।
77,000 करोड़ के आसपास इस कंपनी का एसेट बेस है इस समय अगर देखा जाए। कंपनी एट प्रेजेंट लगभग 25 रोड प्रोजेक्ट्स ऑपरेट करती है। इस कंपनी के टोल रेवेन्यू में एक ज़बरदस्त उछाल देखा जा रहा है। अगर आप पिछले साल से कंपेयर करके देखें तो इस साल का एक भी महीना ऐसा नहीं है कि जिसके अंदर इस कंपनी का टोल रेवेन्यू यहाँ पर ना बढ़ा हो। कंपनी के टोल रेवेन्यू में डबल डिजिट में ग्रोथ है। देखा जाए तो इस कंपनी के पोर्टफोलियो में जब से गोलकोंडा एक्सप्रेसवे और समाख्या लीप टोलवे ये दोनों प्रोजेक्ट ऐड हुए हैं, उसके बाद से इस कंपनी के टोल रेवेन्यू में तो एक अच्छा ही उछाल देखने को मिल रहा है और कंपनी लगातार नए नए प्रोजेक्ट्स पर काम कर रही है। अगर मैं आपको रिसेंटली भी बताऊं, जो कंपनी के जो आंकड़े कल आए हैं जिसके बेसिस पर आज शेयर ने इतना बड़ा उछाल दिखाया है, दिसंबर 2023 के अंदर कंपनी ने 488 करोड़ रुपए का टोल रेवेन्यू कलेक्ट किया है, जो कि 388 करोड़ रुपए था पिछले साल के अंदर दिसंबर के अंदर। यानी कि कंपनी का टोल कलेक्शन दिसंबर के अंदर भी डबल डिजिट में ग्रो हुआ है। अगर आप नवंबर की भी बात करें, पिछले महीने की भी बात करें, तो 437 करोड़ रुपए रिकॉर्ड हुआ है, जो 366 करोड़ रुपए था। लगभग 25% का यहाँ पर कंपनी के टोल कलेक्शन में, में ग्रोथ दिख रही है। अगर अक्टूबर का भी देख लीजिए आप, 345 करोड़ रुपए का टोल कलेक्शन लगभग 447 करोड़ रुपए में बदल चुका है। यानी कि इस फाइनेंशियल ईयर के Q3 क्वार्टर के अंदर इस कंपनी का टोल कलेक्शन रेवेन्यू 1203 करोड़ रुपए रिकॉर्ड हो चुका है, जो कि 984 करोड़ रुपए था पिछले साल के अंदर। 22% की ग्रोथ है कंपनी के Q3 toll collection revenue के अंदर। और ये ऐसा नहीं है कि हमें इसी समय इसके अंदर ग्रोथ दिख रही है। आप अगर हाफ ईयरली बेसिस पर भी देखें तो इस साल के अंदर हाफ ईयरली बेसिस पर ये कंपनी लगभग 2386 करोड़ रुपए का, 2386 करोड़ रुपए टोल रेवेन्यू कलेक्ट कर चुकी है, जो कि पिछले साल के अंदर एच वन के अंदर लगभग 1984 करोड़ रुपए था। तो हाफ ईयरली बेसिस पर भी अगर हम बात करें तो 20% का इस कंपनी ने टोल रेवेन्यू में ग्रोथ दिखाई है और Q3 के अंदर लगभग 22% की ग्रोथ है। यानी कि आप देखिए हाफ ईयरली बेसिस पर, मंथली बेसिस पर और यहाँ पर क्वार्टरली बेसिस पर भी देखें, लगातार टोल रेवेन्यू में यहाँ पर ग्रोथ दिख रही है। और उसका एक ही कारण है कंपनी के पोर्टफोलियो में नए नए प्रोजेक्ट्स का ऐड होना। और कंपनी का मैनेजमेंट कहीं ना कहीं ये भी कहता है कि ये जो गोलकोंडा एक्सप्रेसवे है, हैदराबाद वाला जो ये प्रोजेक्ट है, ये इस कंपनी के लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होने वाला है। और देखा जाए तो ये वाला जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है इस कंपनी के लिए F Y twenty three twenty four, ये वाकई में इस कंपनी के लिए गेम चेंजर साबित हुआ है। और ये आप ऐसे भी देख सकते हैं कि क्यू क्यू वन क्वार्टर के अंदर इस कंपनी ने 1183 करोड़ रुपए का टोल कलेक्शन किया, जो कि एक हज़ार रुपये करोड़, जो कि एक हज़ार करोड़ था पिछले फाइनेंशियल ईयर के अंदर क्यू वन क्वार्टर में। 18 परसेंट की क्यू वन के अंदर ग्रोथ है। क्यू टू के अंदर बात करें तो 22 परसेंट की ग्रोथ है। 984 करोड़ रुपए वाला 1200 करोड़ रुपए के पास पहुंच चुका है। क्यू थ्री की आप बात कीजिए, 1100 करोड़ रुपए वाला 1372 करोड़ रुपए हो चुका है, तेरह सौ बहत्तर करोड़ रुपए हो चुका है। तो 25 परसेंट की क्यू थ्री के अंदर ग्रोथ है। जैसा मैंने आपको बताया कि कंपनी के टोल कलेक्शन में क्वार्टर बाय क्वार्टर ग्रोथ आती जा रही है। पहले 18 परसेंट की ग्रोथ आई, फिर 22 परसेंट की ग्रोथ आई, अब 25 परसेंट की ग्रोथ आई है। और ये क्यू फोर जो अब इस फाइनेंशियल ईयर की अगर हम बात करें, यानी कि जनवरी, फरवरी, मार्च, आप देखिएगा इन तीन महीने के आंकड़े जो टोल कलेक्शन के आएंगे वो काफ़ी अच्छे साबित होने वाले हैं इस कंपनी के लिए। कंपनी क्यू फोर के अंदर लगभग 1400 करोड़ रुपए के आसपास का टोल कलेक्शन कर सकती है इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर, बता रहा हूं मैं आपको, जो कि लगभग 1096 करोड़ रुपए है पिछले साल के अंदर। तो देखा जाए मुझे लगता है क्यू फोर इस कंपनी के लिए और अच्छा साबित होने वाला है और ये क्यू फोर इस कंपनी की री रेटिंग कराने में बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है। और यही यहाँ पर एक बहुत बड़ा कारण है कि बाजार इस कंपनी के टोल रेवेन्यू को जो देख रहा है, टोल रेवेन्यू कलेक्शन को जो देख रहा है, अब बाजार को सीधा सीधा आइडिया हो रहा है कि इस कंपनी के रेवेन्यू में यहाँ पर काफ़ी बड़ा उछाल दिखने वाला है और साथ ही साथ कंपनी के प्रॉफिट में भी काफ़ी बड़ा उछाल दिखने वाला है और कहीं ना कहीं बाजार अब उसको कैलकुलेट करने लगा है। और ये जो टोल रेवेन्यू में आपको उछाल दिख रहा है ना, अब इसका इम्पैक्ट इस कंपनी के ओवरऑल रेवेन्यू पे बहुत बड़ा आने वाला है। एफ वाई ट्वेंटी थ्री के अंदर ये कंपनी लगभग 6,700 करोड़ रुपए का रेवेन्यू क्लॉक करती है और जैसा मैंने आपको बताया इस कंपनी के टोल कलेक्शन में हाफ ईयरली बेसिस पर, क्वार्टरली बेसिस पर लगभग डबल डिजिट ग्रोथ दिख रही है। कंपनी का प्रॉफिट एफ वाई ट्वेंटी थ्री के अंदर लगभग सेवन ट्वेंटी करोड़ रुपए के आसपास का है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, और ई पी एस लगभग वन पॉइंट वन नाइन रुपीज़ के आसपास का। इस साल ये कंपनी जिस हिसाब से परफॉर्म कर रही है, लगभग ये कंपनी 8,500 करोड़ रुपए के आसपास की टोटल यहाँ पर इनकम करती हुई दिखाई दे रही है। यानी कि इस कंपनी की टोटल इनकम की भी बात करें तो लगभग 25% ग्रोथ ही दिखाई दे रही है इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर। और अगर कंपनी सेम मार्जिन पर भी काम करे, लगभग इस साल ये कंपनी लगभग 900 से 950 करोड़ रुपए का प्रॉफिट क्लॉक कर सकती है। तो यहाँ पर कंपनी के रेवेन्यू में, प्रॉफिट में, टोल कलेक्शन में, सभी चीज़ों में डबल डिजिट की ग्रोथ है।
और साढ़े नौ सौ करोड़ रुपए के आसपास का प्रॉफिट का मतलब जानते हैं आप, ये कंपनी इस साल लगभग यहाँ पर सीधा सीधा 1.57 रुपीज़ का ईपीएस करती हुई दिखाई दे रही है। तो कंपनी के रेवेन्यू में आप सोचिए कितना बड़ा उछाल है। 1.1 रुपीज़ वाला ईपीएस फाइनेंशियल ईयर के बेसिस पर लगभग एक रुपये साठ पैसे के पास पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है। तो कंपनी के शेयर की री रेटिंग क्यों नहीं होगी? और अब ये जो आपको आंकड़े दिख रहे हैं ना, इनमें आपको आने वाले समय में और सुधार दिखने वाला है, क्योंकि कंपनी नए नए प्रोजेक्ट्स को लगातार एड ऑन कर रही है और कुछ जो प्रोजेक्ट इस कंपनी को इस साल मिले हैं ये कंपनी के लिए गेम चेंजिंग प्रोजेक्ट साबित होने वाले हैं। इस कंपनी के रेवेन्यू में और प्रॉफिट में आपको F Y twenty four twenty five के अंदर काफ़ी बड़ा उछाल दिखने वाला है। मुझे लगता है इस कंपनी के यहाँ पर जो आंकड़ों में उछाल दिखाई दे रहा है, इसका इम्पैक्ट इस साल बहुत बड़ा दिखने वाला है। और ये कंपनी एट प्रेजेंट देखा जाए सिंगल डिजिट आरओई वाली कंपनी है, इसलिए इस कंपनी का शेयर आपको सस्ता मिल रहा था। उस समय आपको आंकड़े नज़र नहीं आ रहे थे, पर company quarter by quarter, company month by month अपनी परफॉर्मेंस को धीरे धीरे सुधार रही थी। मैनेजमेंट उस समय भी कह रहा था कि अगर हमें हैदराबाद वाला प्रोजेक्ट मिल जाता है तो ये हमारे लिए गेम चेंजिंग प्रोजेक्ट साबित होने वाला है, और ऐसा ही अब कंपनी के यहाँ पर रेवेन्यू में दिख रहा है। और मैनेजमेंट की भी बातें अब क्लियर कट ये बताती है कि आने वाला समय इस कंपनी के लिए पॉजिटिव होने वाला है। यहाँ पर कोई शक नहीं है इस कंपनी की परफॉर्मेंस को लेकर कि अगले फाइनेंशियल ईयर के अंदर ये कंपनी डबल डिजिट आरओई वाली कंपनी हो। आप सोचिए एक sector leader double digit ROE वाली कंपनी क्या आपको बुक वैल्यू के दो के मल्टीपल पर मिलेगी आने वाले समय में? तेईस रुपये के आसपास की बुक वैल्यू दिखती है इस कंपनी की इस फाइनेंशियल ईयर के अंदर, और लगभग फोर्टी सिक्स रुपीज़ के आसपास का प्राइस है। डब ये कंपनी इस समय लगभग दो के मल्टीपल पे है अपने बुक वैल्यू के। और अगर अब ये कंपनी डबल डिजिट आरओई वाली कंपनी बन गई अगले फाइनेंशियल ईयर के अंदर, तो ये कंपनी आपको यहाँ से सीधी सीधी ट्रिपल डिजिट में दिखाई देगी। कोई बड़ी बात नहीं है ये कंपनी अपने बुक वैल्यू के पाँच के मल्टीपल पर भी आ जाए, क्योंकि कंपनी इंडस्ट्री लीडर है और इस सेक्टर की यहाँ पर री रेटिंग भी हो रही है, इस कंपनी की भी री रेटिंग हो रही है, अर्निंग की भी री रेटिंग हो रही है, और साथ ही साथ जो इस कंपनी का मॉडल है काम करने का, वो करंट गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं उनके अकॉर्डिंग बिल्कुल परफेक्ट मैच करता है। तो मेरी नज़र में IRB Infra के अंदर जो लोग बाग इन्वेस्टेड हैं, स्टे इन्वेस्टेड आप इस कंपनी के अंदर रहिए। ये कंपनी अगर आपने सत्ताईस अट्ठाईस रुपये के आसपास पकड़ी है तो आप सोच लीजिए आपने बिल्कुल परफेक्ट लेवल पर आपने कंपनी बाय कर ली है। इसके अंदर आप थोड़ा समय दीजिए, इसके टोल कलेक्शन के जो आंकड़े हैं जो कंपनी हर महीने प्रोवाइड कराती है, वो क्लियर कट विजिबिलिटी दे रहे हैं कि आने वाला समय इस कंपनी के लिए काफ़ी पॉजिटिव होने वाला है। कहने का मतलब ये कंपनी आपको अगले एक साल के अंदर 120 प्लस का टारगेट दिखा सकती है, पर उसके लिए आपको कंपनी के अंदर स्टे इन्वेस्टेड रहना पड़ेगा, सिटिंग करनी पड़ेगी, टोल कलेक्शन के जो आंकड़े हैं रेगुलर उन पर नज़र बनानी होगी। हर महीने कंपनी के आंकड़े आते हैं, हर महीने आप देखते रहिए, यही ग्रोथ है जो इस कंपनी की री रेटिंग कराएगा। तो उम्मीद करता हूँ IRB Infra को लेकर आज आपको काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। कल आपसे फिर मुलाकात करेंगे एक नई वीडियो के साथ। फिलहाल के लिए नमस्कार।